है सो हाई दोस्तों आज किस प्रूम में हम इस इस का होम सेटर का 2.1 वर्जन का जो होम सेटर है उसका वायरिंग सिखेंगे कि कौन-कौन सो वायर किस पर लगता है ठीक है सो अब मैं आपको दिखा देता हूं तो जस्ट इसको मैं सेट को ओन कर दी हूं मतलब ऑफ है अभी इस पर आपको दिखा रहा हूं तो यह होता है किस हमारा जो ट्रांसफर्मर रहते हैं 12-12 यहां पर देख सकते हो आप 2-3 तीन पर 4 लगा सकते हो इस पर ठीक है तो यहां पस मैं इसका वायर को अटेच कर दी हूं एंड आप यहां पस आ जाते है अप अपना जो बैस है ठीक है पूरा कीट है जो होॉम सेटर पर लगते थीख है इस पर बैस में काफी ज्यादा अच्छे थैस ट्रगा बैस से निकलता है है यहाँ पर तो यह उसका पॉइंट एक यह जो यह देता हूं आप एक फोईंट होाइश की लिए एन्ड विये एग फ़ह थे लेफ्ट र기를ड़नेते लिए कि टेकर है यहां पर्स मारे जो धिक रहा है यहां पास कुपर है ठीक है एक कुपर का निक्सक्याच यहां पस लग जाएगा ठीक है और कुपर के लिए यहां पास एक फोक्रांप यूज कहा हो यहां पस दिखा हुआ है पोटेट स्य मीटर ठीक है ओलिम को अप्टम करने के लिए ठीक है बेस का और गाईस ए जो है डवाज चैनल का 100 के का ए पोटेट स्य मीटर है ठीक है इसका वाइरिंग थोड़ सा आलाग होता है इसका जो बीच वाल जो पॉइंट डिख रहा है इसका दूसरा वाला लेक ठीक रहे इए रहाको दिखा दूँँ ठीक है गैस इसका जो दूसरा वाला पॉइंट डीख रहे है एंड लास्ट वाला वापस लेफड राइट का ठीक है कनेक्शन दे देना सो गाइस यहां पस मैं क्या कि हूँ यहां पस से जो कनेक्टर दिख रहे हैं आपको 5P वाला वहां से टोठो वायर को निकाल दिया हूँ और हमारा जो डबल चैनल का पोटर सीव मीटर है इम दोनों पॉइंट पर इसको लगा दी हूँ यहां पस हमारा जो ब्लूटूट काड़ है ठीक है ब्लूटूट का एक हो तो यहां पस मैं डायक इस पर ग्राउंड दे दिए हूँ ठीक है मैनस पे और और एंड वह इसका लेफ्ट राइट का कनेक्शन आपस दे दियों तो आप पुछ इससे किसे का कनेक्शन कर सकते हो जल्दी आसा करेंगा इसका और वीडियो लाओं ठीक है एंड आपको अच्छे ते किसे और भी समझाओ अभी तो इसको सिप ऐसे आपको कनेक्टर कहांपस कौन सा वायर लगे ओ आपको दिखा दियों अगले माल रजब सा झाला आपको अबर सकते हैं अवाय देक्टर कहांपस कर दो हो है किसे और एंवायर नहांपस कर सकते हैं और सकते हैं पूँदयों किस दोप्छे मुछ भी